हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका हमारे Quick Study चैनल पर, जिसमें मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ जनरल साइंस और gk की टॉप क्वेश्चन सीरीज। ये टॉप क्वेश्चन सीरीज आपके एग्जाम लेवल को ध्यान में रखकर बनाई गई, साथ ही साथ इससे आपके एग्जाम में क्वेश्चन आने की संभावना ज़्यादा रहने वाली है। तो स्टूडेंट, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिए। चैनल पर आप नए हैं तो फटाफट से चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, ताकि नोटिफिकेशन मिलने में आपको आसानी रहे। स्टूडेंट, अगर आपको हमारी जो टॉप क्वेश्चन सीरीज दी गई वो काफ़ी आपके आकलन में काफ़ी मददगार हो रही है तो इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स को भी शेयर करिए, ताकि वो भी अपनी तैयारी का आकलन Quick Study पर अपलोड की गई टॉप क्वेश्चन सीरीज के माध्यम से कर सकें। स्टूडेंट, बात करने वाले हैं आज हम मानव तंत्रिका तंत्र टॉपिक के बारे में, जिसमें अभी तक हमने फर्स्ट पार्ट को कंप्लीट कर लिया, आज हमारा सेकंड पार्ट होने वाला है। तो चलते हैं आज के हमारे फर्स्ट क्वेश्चन और टोटल नंबर क्वेश्चन 51 की तरफ। मानव मस्तिष्क में बुद्धि का केंद्र है, बुद्धि का केंद्र मानव मस्तिष्क में कहाँ पर है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए अनुमस्तिष्क, जिसे सेरिबेलम भी बोला जाता है और यह मस्तिष्क का दूसरे सबसे बड़ा भाग होता है। प्रमस्तिष्क, जिसे सेरेब्रम भी बोला जाता है और यह मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग होता है। तीसरा है medulla oblongata, चौथा है Thalamus, ऑप्शन डी है। तो 51 क्वेश्चंस में सही आंसर है ऑप्शन बी सेरेब्रम। सेरेब्रम को मानव मस्तिष्क का बुद्धि का केंद्र बोला जाता है। स्टूडेंट, अगर आपको इन क्वेश्चंस के आंसर पता है तो आप भी कमेंट के माध्यम से इनका आंसर दे सकते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 52, मानव मस्तिष्क में कौन सी पाली श्रवण से संबंधित है? जो सुनने से संबंधित है वह कौन सी पाली है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए अग्र ललाट पाली, ऑप्शन बी भित्तीय पाली, ऑप्शन सी शंख पाली, ऑप्शन डी अनु कपाल पाली। क्वेश्चन नंबर 52 में सही आंसर है ऑप्शन सी शंख पाली, जो कि श्रवण से संबंधित है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 53, प्रेरक कौशल मस्तिष्क के कौन से भाग से संबंधित है? जो प्रेरक कौशल है वह मस्तिष्क के कौन से भाग से संबंधित है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए ललाट भाग, ऑप्शन बी भित्तीय भाग, ऑप्शन सी लैंगिक भाग, ऑप्शन डी कपाल भाग। क्वेश्चन नंबर 53 में सही आंसर है ऑप्शन ए ललाट भाग। जो प्रेरक कौशल होते हैं मस्तिष्क के वह ललाट भाग से संबंधित हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 54, तंत्रिका तंत्र का अध्ययन क्या कहलाता है? तो हमारे ऑप्शन है option A psychology, option B neurology, option C dermatology, option D mycology. Question number 54 में सही आंसर है ऑप्शन बी न्यूरोलॉजी। जो तंत्रिका तंत्र है उसका अध्ययन न्यूरोलॉजी कहलाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 55। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। मानव शरीर में सभी अंगों का नियंत्रण, संचालन एवं समन्वय कौन करता है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए अंतःस्रावी ग्रंथि, सॉरी अंतःस्रावी तंत्र, ऑप्शन बी है तंत्रिका तंत्र, ऑप्शन सी है दोनों, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर 55 में सही आंसर है ऑप्शन सी दोनों। दोनों का मतलब है ए और बी, यानी कि अंतःस्रावी तंत्र और तंत्रिका तंत्र, जो कि मानव शरीर के अंगों का नियंत्रण करती है, संचालन करती है, समन्वय करती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 56, ईईजी इलेक्ट्रोएन्सेफेलोग्राफ किसकी गतिविधि जांच करने के लिए प्रयोग किया जाता है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए हृदय, ऑप्शन बी मस्तिष्क, ऑप्शन सी आंखें, option D liver. Question number 56 में सही आंसर है ऑप्शन बी मस्तिष्क, ब्रेन। ब्रेन की गतिविधि जांच करने के लिए ईईजी का प्रयोग लिया जाता है। ईईजी की फुल फॉर्म होती है इलेक्ट्रोएन्सेफेलोग्राफ। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 57, दो तंत्रिका कोशिकाओं के मिलने वाले स्थान को क्या कहते हैं जहां आपस में आकर के दो तंत्रिका कोशिकाएं मिलती है उस स्थान को क्या कहा जाता है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए रेनवियर संधि, ऑप्शन बी है सिनेप्स, ऑप्शन सी है डेंड्रॉन्स, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर 57 में सही आंसर है ऑप्शन सिनेप्स। जहां पर दो तंत्रिका कोशिकाएं आकर मिलती है उस स्थान को सिनेप्स बोला जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 58, मनुष्य में मेरु तंत्रिकाओं की संख्या कितनी होती है? जो मेरु तंत्रिकाएं हैं उनकी संख्या कितनी होती है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए 80, ऑप्शन बी 72, ऑप्शन सी 62, ऑप्शन डी 95। क्वेश्चन नंबर 58 में सही आंसर है ऑप्शन सी 62, जो मनुष्य में मेरु तंत्रिकाओं की संख्या होती है, यानी कि 62 मेरु तंत्रिकाएं मनुष्य के अंदर होती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 59, मानव मस्तिष्क में कितनी कपालीय तंत्रिकाएं पाई जाती है? जो कपाल के अंदर तंत्रिकाएं होती है वो कितनी होती है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए 24, ऑप्शन बी 12, ऑप्शन सी 31, ऑप्शन डी 20। क्वेश्चन नंबर 59 में सही आंसर है option B, sorry option A 24। मानव मस्तिष्क में कपालीय तंत्रिका की जो संख्या होती है वह 24 होती है। अगर आपको कपालीय तंत्रिकाओं की जोड़ी पूछे तो वह 12 जोड़ी होती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 60, निम्न में से मस्तिष्क को घेरने वाले कपाल का हिस्सा होता है। तो हमारे ऑप्शन है option A frontal, option B mandible, option C cranium, option D parietal. Question number 60 में सही आंसर है ऑप्शन सी क्रेनियम। जो मानव मस्तिष्क को घेरने वाले कपाल का हिस्सा होता है वह क्रेनियम होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 61, ध्वनि की संवेदना मानव मस्तिष्क में कितनी देर तक रहती है? जब कोई आवाज़ सुनाई देती है तो उसकी संवेदना मानव मस्तिष्क में कितनी देर तक रहती है? तो हमारे ऑप्शन हैं ऑप्शन ए 1 सेकंड, ऑप्शन बी 0.2 सेकंड, ऑप्शन सी 0.1 सेकंड, ऑप्शन डी 0.5 सेकंड। क्वेश्चन नंबर 61 में सही आंसर है ऑप्शन सी 0.1 सेकंड ध्वनि की संवेदना मस्तिष्क के अंदर रहती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 62। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। चैनल पर नए हैं तो फटाफट से चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। इस चैनल पर आपको जनरल साइंस और राजस्थान gk की टॉप क्वेश्चन सीरीज देखने को मिलेगी, जिसके माध्यम से आप अपनी तैयारी का बेहतरीन तरीके से आकलन कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 62 है, तंत्रिका कोशिकाएं किस माध्यम में सूचनाओं का संचालन करती है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए ध्वनि तरंग, ऑप्शन बी यांत्रिक तरंग, ऑप्शन सी चुंबकीय तरंग, ऑप्शन डी विद्युत तरंग। क्वेश्चन नंबर 62 में सही आंसर है ऑप्शन, ऑप्शन डी विद्युत तरंग। विद्युत तरंग के रूप में तंत्रिका कोशिकाएं माध्यम में सूचनाओं का संचालन करती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 63, मांसपेशी की गतिविधि के लिए कौन जिम्मेदार है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए प्रेरक तंत्रिका कोशिका, ऑप्शन बी रिले तंत्रिका कोशिका, ऑप्शन सी ग्राह्य तंत्रिका कोशिका, ऑप्शन डी स्वायत्त तंत्रिका कोशिका। क्वेश्चन नंबर 63 में सही आंसर है ऑप्शन ए प्रेरक तंत्रिका कोशिका, जो कि मांसपेशी की गतिविधि के लिए जिम्मेदार है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 64, मनुष्य में दृष्टि और श्रवण सजगता शक्ति को नियंत्रित करता है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमिना, ऑप्शन बी है अनुमस्तिष्क, ऑप्शन सी है pons, option D medulla oblongata. Question number 64 में सही आंसर है ऑप्शन बी अनुमस्तिष्क। अनुमस्तिष्क के द्वारा मनुष्य में दृष्टि और श्रवण सजगता शक्ति नियंत्रित होती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 65, ऐच्छिक पेशी समन्वय किससे नियंत्रण में हो, नियंत्रण होता है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए अनुमस्तिष्क, ऑप्शन बी प्रमस्तिष्क, option C medulla oblongata, option D प्रमस्तिष्क गोलार्ध। क्वेश्चन नंबर 65 में सही आंसर है ऑप्शन डी प्रमस्तिष्क गोलार्ध, जो ऐच्छिक पेशी समन्वय करता है या ऐच्छिक पेशी समन्वय के नियंत्रण करता है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 66, निम्न में से किसी एक भाग को चोट लग जाए तो स्मृति क्षीण हो जाती है। कौन से भाग को चोट लगने पर स्मृति क्षीण यानी कि याददाश्त कमजोर हो जाती है? तो हमारे ऑप्शन है option A medulla, option B अनुमस्तिष्क, ऑप्शन सी प्रमस्तिष्क, option D hypothalamus. Question number 66 में सही आंसर है ऑप्शन सी प्रमस्तिष्क। प्रमस्तिष्क में अगर चोट लग जाए तो हमारी याददाश्त कमज़ोर हो जाती है। और ये कभी भी ऐसा नहीं होता है कि जब किस जिस जगह पर लगी थी उससे या जगह लगने से याददाश्त कम हुई थी वहाँ पर वापस मारने से वापस याददाश्त आ जाए, ये नहीं होता है। ये एक भ्रम है जो आपको ऐसे ही बता दिया जाता है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 67, Hypothalamus नियंत्रित नहीं करता है। तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए यौन व्यवहार को, ऑप्शन बी परासरण नियमन को, ऑप्शन सी भूख और तृप्ति को, ऑप्शन डी रचनात्मक चिंतन और चेतना को। क्वेश्चन नंबर 67 में सही आंसर है ऑप्शन डी रचनात्मक चिंतन और चेतना को हाइपोथैलेमस नियंत्रित नहीं करता है, जबकि यौन व्यवहार, परासरण विनिमय और भूख और तृप्ति इन तीनों को हाइपोथैलेमस नियंत्रित करता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 68, जब कोई व्यक्ति शराब पीता है तो मस्तिष्क का कौन सा भाग नियंत्रण खो देता है? जब भी कोई शराब व्यक्ति शराब पीता है और फिर बोलता है आज गाड़ी तुम्हारा भाई चलाएगा, तब वो अपने दिमाग के भाग कौन से भाग का नियंत्रण खो देता है? तो हमारे ऑप्शन है option A thalamus, option B hypothalamus, option C pons varolii, option D अनुमस्तिष्क। क्वेश्चन नंबर 68 में सही आंसर है ऑप्शन डी अनुमस्तिष्क। अनुमस्तिष्क का नियंत्रण खो देता है जब व्यक्ति शराब पीता है तब। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 69, सभी अचेतन गतिविधियां हृदय स्पंदन, अनैच्छिक श्वास या आंतरिक क्रमाकुंचन को नियंत्रित करता है। जो भी अचेतन गतिविधियां या अनैच्छिक गतिविधियां होती है जो हमारी इच्छा से नहीं होती, वह स्वतः चलती रहती है, उन पर नियंत्रण कौन करता है? तो हमारे ऑप्शन है option A medulla oblongata, option B प्रमस्तिष्क और मेडुला, ऑप्शन सी अनुमस्तिष्क और मेडुला, ऑप्शन डी प्रमस्तिष्क और अनुमस्तिष्क द्वारा। क्वेश्चन नंबर 69 में सही आंसर है ऑप्शन ए medulla oblongata, जो कि अनैच्छिक क्रियाओं पर नियंत्रण करने का कार्य करता है, जैसे अनैच्छिक श्वास, आंतरिक क्रमाकुंचन, हृदय नियंत्रण। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 70, मानव शरीर की किन कोशिकाओं में सबसे कम पुनर्योजन शक्ति पाई जाती है? ऐसी कौन सी मानव शरीर की कोशिका है जो दोबारा अपने आप को निर्माण करने में असमर्थ होती है या सबसे कम, बहुत कम समय, बहुत कम अपना दोबारा निर्माण कर पाती है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए मस्तिष्क कोशिकाएं, ऑप्शन बी पेशी कोशिकाएं, ऑप्शन सी यकृत कोशिकाएं, ऑप्शन डी अस्थि कोशिकाएं। क्वेश्चन नंबर 70 में सही आंसर है ऑप्शन ए मस्तिष्क कोशिकाएं, जो कि मानव शरीर में सबसे कम पुनर्योजन शक्ति पाई जाती है, जो है मस्तिष्क सेल्स के अंदर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 61। स्टूडेंट, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रही तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस चैनल पर आपको जो टॉप क्वेश्चन सीरीज दी गई है वह आपके एग्जाम लेवल को ध्यान में रखकर दी गई, साथ ही साथ इनसे आपके एग्जाम में क्वेश्चन आने की संभावना ज़्यादा रहने वाली है। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स को भी शेयर करिए ताकि वो भी आपके साथ साथ अपनी तैयारी का आकलन कर पाएँ। प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण कहाँ पर होता है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए प्रमस्तिष्क में, ऑप्शन बी अनुमस्तिष्क में, ऑप्शन सी कशेरुक रज्जु में, ऑप्शन डी तंत्रिका कोशिका में। क्वेश्चन नंबर 71 में सही आंसर है ऑप्शन सी कशेरुक रज्जु के अंदर प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण होता है। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 72, हमारे मस्तिष्क में संवेदनात्मक अनुक्रिया को कौन नियंत्रित करता है? तो हमारे ऑप्शन है option A hypothalamus, option B तानिका, ऑप्शन सी thalamus, option D प्रमस्तिष्क। क्वेश्चन नंबर 72 में सही आंसर है ऑप्शन ए Hypothalamus, जो कि हमारे मस्तिष्क में संवेदनात्मक अनुक्रियाओं को नियंत्रित करता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी सॉरी 73, पीयूष ग्रंथि कहाँ पर स्थित होती है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए मस्तिष्क के आधार में, ऑप्शन बी हृदय के आधार में, ऑप्शन सी गर्दन में, ऑप्शन डी उदर में, जिसे मास्टर ग्लैंड भी बोला जाता है। तो हमारा इसका सही आंसर है ऑप्शन ए मस्तिष्क के आधार के अंदर मास्टर ग्लैंड स्थित होती है, पीयूष ग्रंथि स्थित होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 74, प्रेरक कौशल मस्तिष्क के किस भाग से संबंधित है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए ललाट भाग, ऑप्शन बी भित्तीय पाली, ऑप्शन सी लौकिक भाग, ऑप्शन डी पश्चे कपाल भाग। क्वेश्चन नंबर 74 का सही आंसर है ऑप्शन ए ललाट भाग से संबंधित है। कौन सा? प्रेरक कौशल। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 75, मानव शरीर का कौन सा भाग अल्जाइमर रोग से प्रभावित होता है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए हृदय, ऑप्शन बी मस्तिष्क, ऑप्शन सी गुर्दा, ऑप्शन डी प्रतिरक्षा तंत्र। क्वेश्चन नंबर 75 में सही आंसर है ऑप्शन बी मस्तिष्क, जो कि अल्जाइमर रोग से प्रभावित होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 76, डिसलेक्सिया बीमारी निम्न में से किस अंग से संबंधित है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए मस्तिष्क, ऑप्शन बी आंख, ऑप्शन सी कान, ऑप्शन डी नाक। क्वेश्चन नंबर 76 का सही आंसर है ऑप्शन ए मस्तिष्क। मस्तिष्क से जो डिसलेक्सिया बीमारी है वह संबंधित है, जिसमें लिख पढ़ने और लिखने की क्षमता कमजोर हो जाती है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 77, मानव के मेरुदंड तंत्रिका के कितने मानव के मेरुदंड तंत्रिका में कितने युग्म पाए जाते हैं? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए 12, ऑप्शन बी 31, ऑप्शन सी 13, ऑप्शन डी 33। क्वेश्चन नंबर 77 का सही आंसर है ऑप्शन बी 31 मेरुदंड तंत्रिका युग्म पाए जाते हैं, जिन्हें जोड़े कहा जाता है। वह 33 जोड़े होते हैं, जबकि संख्या होती है जो 62 यानी कि 62 होती है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 78, तंत्रिका कोशिकाओं के तंत्रिकाक्ष के चारों ओर किस पदार्थ का आवरण पाया जाता है? तो हमारे ऑप्शन है option A myelin, option B enamel, option C केवल ए, ऑप्शन डी ए और बी दोनों। क्वेश्चन नंबर 78 में सही आंसर है ऑप्शन ए मेलिन। तंत्रिका कोशिकाओं के तंत्रिकाक्ष के चारों ओर मेलिन पदार्थ का आवरण पाया जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 79, मेरुरज्जु के कार्य हैं। तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए मस्तिष्क से आने एवं जाने वाले उद्दीपनों का संवहन करना, ऑप्शन बी है प्रतिवर्ती क्रियाओं के समन्वय व नियंत्रण, ऑप्शन सी है केवल ए, ऑप्शन डी है ए और बी दोनों। क्वेश्चन नंबर 79 में सही आंसर है ऑप्शन डी ए और बी दोनों। मतलब मस्तिष्क से जो आने और जाने वाले उद्दीपनों का सेवन करने का कार्य भी मेरुरज्जु का है और जो प्रतिवर्ती क्रियाओं के समन्वय और नियंत्रण का है वो भी मेरुरज्जु का कार्य है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 80, एपिथेलियम मास्क किन ग्रंथियों से निर्मित होता है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए पीनियल ग्रंथि, option B habenula, option C दोनों, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर 80 में सही आंसर है ऑप्शन सी, जो एपिथेलियम मास्क है वह पीनियल ग्रंथि और हेबेनुला दोनों से नियंत्रित होता है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 81, न्यूरॉन का बाहर निकला हुआ लंबा भाग क्या कहलाता है? तो हमारे ऑप्शन है option A axon, option B dendrite, option C cyton, option D neurofibril. Question number 81 में सही आंसर है ऑप्शन ए एक्सोन, जो कि न्यूरॉन का निकला बाहर निकला हुआ लंबा भाग एक्सोन्स कहलाता है।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 82, प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र कहाँ पर स्थित होता है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए प्रमस्तिष्क में, ऑप्शन बी अनुमस्तिष्क में, ऑप्शन सी कशेरुक रज्जु में, ऑप्शन डी तंत्रिका कोशिका में। क्वेश्चन नंबर 82 में सही आंसर है ऑप्शन सी कशेरुक रज्जु के अंदर प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र स्थित होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 83। स्टूडेंट, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिए। आप हमारे चैनल पर नए हैं तो फटाफट से चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। इस चैनल पर आपको जनरल साइंस और राजस्थान gk की टॉप क्वेश्चन सीरीज देखने को मिलेगी, जिसके माध्यम से आप अपनी तैयारी का काफ़ी शानदार तरीके से आकलन कर सकते हैं। और ये टॉप क्वेश्चन सीरीज आपके एग्जाम लेवल को ध्यान में रखकर बनाई गई है, तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स को शेयर करिए ताकि वो भी आपके साथ साथ अपनी तैयारी का काफ़ी शानदार तरीके से आकलन कर पाए। मानव मस्तिष्क का वजन कितना होता है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए शरीर के कुल वजन का लगभग 2%, ऑप्शन बी शरीर के कुल वजन का लगभग 8%, ऑप्शन सी शरीर के कुल वजन का लगभग 12%, ऑप्शन डी शरीर के कुल वजन का लगभग 15%। क्वेश्चन नंबर 83 में सही आंसर है ऑप्शन ए शरीर के कुल वजन का लगभग 2% मानव मस्तिष्क का वजन होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 84, घ्राण पिंड का कार्य होता है। तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए गंध का ज्ञान कराना, ऑप्शन बी उपापचयी क्रियाओं को नियंत्रण करना, ऑप्शन सी दृष्टि का ज्ञान करना, ऑप्शन डी हृदय धड़कन नियंत्रण करना। क्वेश्चन नंबर 84 का सही आंसर है ऑप्शन ए जो घ्राण पिंड का कार्य होता है वह गंध का ज्ञान करना होता है। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 85, कॉर्पोरा क्वाड्रोजेमिया का कार्य है। तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए गंध का ज्ञान कराना, ऑप्शन बी दृष्टि ज्ञान कराना, ऑप्शन सी अनैच्छिक क्रियाओं का नियंत्रित, ऑप्शन डी क्रमाकुंचन गति नियंत्रित। क्वेश्चन नंबर 85 में सही आंसर है ऑप्शन बी दृष्टि ज्ञान। कॉर्पोरा क्वाड्रोजेमिया का कार्य दृष्टि ज्ञान करवाना होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 86, भोजन को निगलने एवं उल्टी जैसी क्रियाओं का केंद्र है। तो हमारे ऑप्शन है option A medulla oblongata, option B प्रमस्तिष्क, ऑप्शन सी अनुमस्तिष्क, ऑप्शन डी घ्राण पिंड। क्वेश्चन नंबर 86 में सही आंसर है ऑप्शन ए medulla गेंटा ओब्लोगेंटा, जो कि भोजन को निगलने उल्टी जैसी क्रियाओं का केंद्र है। सीधे तौर पे बोला जाए तो जो medulla oblongata है वह अनैच्छिक क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र है या अनैच्छिक क्रियाओं का केंद्र है। और ये जो पश्चिम मस्तिष्क होता है, मस्तिष्क का तीसरा भाग, उसके अंदर पाया जाता है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 87, मुद्राओं का समन्वय एवं संतुलन कौन करता है? जो हमारे हाव भाव है उनका समन्वय और संतुलन कौन करता है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए अनुमस्तिष्क, ऑप्शन बी घ्राण पिंड, option C medulla oblongata, option D प्रमस्तिष्क। क्वेश्चन नंबर 87 में सही आंसर है ऑप्शन ए अनुमस्तिष्क, जो कि मुद्राओं का समन्वय एवं संतुलन करता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 88, पेशीय पेशियों की गति का नियंत्रण कौन करता है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए घ्राण पिंड, option B medulla oblongata, option C अनुमस्तिष्क, ऑप्शन डी है प्रमस्तिष्क। क्वेश्चन नंबर 88 में सही आंसर है ऑप्शन सी अनुमस्तिष्क के द्वारा पेशियों की गति का नियंत्रण किया जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 89, स्वायत्त तंत्रिका तंत्र कितने प्रकार का होता है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए 1, ऑप्शन बी 2, ऑप्शन सी 3, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर 89 में सही आंसर है ऑप्शन बी दो प्रकार का होता है। दो कौन कौन से प्रकार है मैं आपको वो बता देता हूँ। फर्स्ट और सेकंड प्रकार है अनुकंपी और परानुकंपी। ये दोनों जो प्रकार हैं यह स्वायत्त तंत्रिका तंत्र के प्रकार होते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 90, प्रतिवर्ती क्रियाओं का संपादन किसके द्वारा होता है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए मेरुरज्जु, ऑप्शन बी अनुमस्तिष्क, ऑप्शन सी प्रमस्तिष्क, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर 90 में सही आंसर है ऑप्शन ए मेरुरज्जु, जो कि प्रतिक्रिया प्रतिवर्ती क्रियाओं का संपादन करती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 91, आंखों की पुतलियां फैलना किसका प्रभाव है? किसके प्रभाव से आंखों की पुतलियां फैल जाती है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए अनुकंपी तंत्रिका तंत्र, ऑप्शन बी परानुकंपी तंत्रिका तंत्र, ऑप्शन सी मेरुरज्जु, ऑप्शन डी प्रतिवर्ती क्रियाएं। क्वेश्चन नंबर 91 में सही आंसर है ऑप्शन ए अनुकंपी तंत्रिका तंत्र के प्रभाव से आंखों की पुतलियां फैल जाती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 92, हृदय स्पंदन का बढ़ना किसका प्रभाव है? जब हृदय धड़कन बढ़ जाती है तो वह किसके प्रभाव के कारण बढ़ती है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए परानुकंपी तंत्रिका तंत्र, ऑप्शन बी अनुकंपी तंत्रिका तंत्र, ऑप्शन सी मेरुरज्जु तंत्र और ऑप्शन डी है प्रतिवर्ती क्रियाएं। क्वेश्चन नंबर 92 में सही आंसर है ऑप्शन बी अनुकंपी तंत्रिका तंत्र के कारण हृदय स्पंदन यानी कि हृदय जो धड़कन है वह बढ़ जाती है। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 93, पाचन ग्रंथियों का स्राव बढ़ना किसके प्रभाव के कारण होता है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए परानुकंपी तंत्रिका तंत्र, ऑप्शन बी अनुकंपी तंत्रिका तंत्र, ऑप्शन सी मेरु रज्जु, ऑप्शन डी प्रतिवर्ती क्रियाएं। क्वेश्चन नंबर 93 में सही आंसर है ऑप्शन ए परानुकंपी तंत्रिका तंत्र, जो कि पाचन ग्रंथियों के स्राव का बढ़वाने जिसके कारण पाचन ग्रंथियों का स्राव बढ़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 94, श्वसन दर को कम करना किसके प्रभाव के कारण होता है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए परानुकंपी तंत्रिका तंत्र, ऑप्शन बी अनुकंपी तंत्रिका तंत्र, ऑप्शन सी मेरु रज्जु, ऑप्शन डी प्रतिवर्ती क्रियाएं। क्वेश्चन नंबर 94 में सही आंसर है ऑप्शन ए परानुकंपी तंत्रिका तंत्र, जो कि श्वसन दर को कम करने के लिए जिम्मेदार होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 95, रोंगटे खड़े होना किसके प्रभाव के कारण होता है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए परानुकंपी तंत्रिका तंत्र, ऑप्शन बी अनुकंपी तंत्रिका तंत्र, ऑप्शन सी मेरु रज्जु, ऑप्शन डी प्रतिवर्ती क्रियाएं। क्वेश्चन नंबर 95 में सही आंसर है ऑप्शन बी, जो अनुकंपी तंत्रिका तंत्र है उसके प्रभाव के कारण रोंगटे खड़े हो जाते हैं या रोंगटे खड़े होने का प्रभाव का कारण अनुकंपी तंत्रिका तंत्र है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है question number 96। Question number 96, adrenal का स्राव बढ़ता है। तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए परानुकंपी तंत्रिका तंत्र, ऑप्शन बी अनुकंपी तंत्रिका तंत्र, ऑप्शन सी मेरु रज्जु, ऑप्शन डी प्रतिवर्ती क्रियाएं। क्वेश्चन नंबर 96 में सही आंसर है ऑप्शन बी अनुकंपी तंत्रिका तंत्र, जिससे एड्रिनल का स्राव बढ़ता है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 97, रक्तदाब का बढ़ना कारण है। तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए परानुकंपी तंत्रिका तंत्र, ऑप्शन बी अनुकंपी तंत्रिका तंत्र, ऑप्शन सी मेरु रज्जु, ऑप्शन डी प्रतिवर्ती क्रियाएं। क्वेश्चन नंबर 97 का सही आंसर है ऑप्शन ए परानुकंपी तंत्रिका तंत्र, जिसके कारण रक्तदाब बढ़ता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 98, श्वसन दर का कम होना, श्वसन दर का कम होना कारण है। तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए परानुकंपी तंत्रिका तंत्र, ऑप्शन बी अनुकंपी तंत्रिका तंत्र, ऑप्शन सी मेरु रज्जु, ऑप्शन डी प्रतिवर्ती क्रियाएं। क्वेश्चन नंबर 98 में सही आंसर है ऑप्शन ए परानुकंपी तंत्रिका तंत्र, जिससे श्वसन दर का कम होना एक कारण है।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 99, निम्न में से कौन सी क्रियाएं तीव्रता से संपन्न होती है? ऐसी कौन सी क्रियाएं जो तीव्रता से संपन्न हो जाती है, शीघ्र ही समाप्त हो जाती है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए ऐच्छिक, ऑप्शन बी अनैच्छिक, ऑप्शन सी प्रतिवर्ती क्रिया, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर 99 में सही आंसर है ऑप्शन सी प्रतिवर्ती क्रियाएं। एस एक ऐसी प्रकार की क्रियाएं जो तीव्रता से संपन्न होती है। इसमें मैं आपको एग्जाम्पल के माध्यम से बता देता हूं कि कौन सी कौन सी प्रतिवर्ती क्रियाएं होती है। जब आप किसी गर्म वस्तु को छूते हैं तो आपके हाथ गर्म वस्तु को हल्का सा टच करते ही वापस पीछे आ जाते हैं। या दूसरी चीज़, जब आपको शरीर पर कहीं भी सुई चुभोई जाती है तो जहाँ पर आपको सुई चुभ गई है वहाँ पर तुरंत ही आप प्रतिवर्ती क्रिया करते हैं और वहाँ से हट जाते हैं। तो ये प्रतिवर्ती क्रियाएं ही एक, एक इसी प्रकार की क्रियाएं होती है जो तीव्रता से संपन्न हो जाती है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 100, डायनसेफेलोन स्थित होता है। तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए सेरेब्रम के ऊपर, ऑप्शन बी सेरेब्रम के नीचे, ऑप्शन सी दोनों के बीच में, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर 100 का सही आंसर है ऑप्शन बी, जो सेरेब्रम के नीचे है वह डायनसेफेलोन स्थित होता है। और मैं आपको बता दूं जो डायनसेफेलोन है वह अग्र मस्तिष्क का भाग होता है और जो सेरेब्रम है वह मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग होता है। सबसे बड़ा भाग होता है कौन सा? सेरेब्रम। और साथ ही साथ ये हमारी बुद्धि का केंद्र भी होता है। अगर हमारे मस्तिष्क में सेरेब्रम वाली जगह पर चोट लग जाए तो हमारी बुद्धि क्षीण होने लग जाती है, यानी कि कमज़ोर होने लग जाती है। तो चलते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 101, डायनसेफेलोन का कार्य होता है। जो डायनसेफेलोन है वो क्या कार्य करता है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए सहारा प्रदान करना, ऑप्शन बी तंत्रिका तंत्र व अंतःस्रावी ग्रंथि को जोड़ना, ग्रंथियां होती है उनको जोड़ना, ऑप्शन सी है न्यूरॉन का संचरण, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर 101 में सही आंसर है ऑप्शन बी, जो डायनसेफेलोन होता है यह अग्र मस्तिष्क का भाग होता है और इसका जो प्रमुख कार्य होता है वह होता है तंत्रिका तंत्र व अंतःस्रावी जो ग्रंथियां होती है उन दोनों को आपस में जोड़ना, उनको ज्वाइंट करने का कार्य करता है कौन? डायनसेफेलोन। और ये किसका भाग होता है? यह हमारे अग्र मस्तिष्क का भाग होता है।
और मैं आपको बता दूं, जो हमारा मस्तिष्क होता है उसके तीन भाग होते हैं। पहला होता है अग्र मस्तिष्क, दूसरा होता है मध्य मस्तिष्क और तीसरा होता है पश्च मस्तिष्क। और जो मस्तिष्क है वो हमारे पूरे शरीर का लगभग दो प्रतिशत होता है, यानी कि हमारे जो पूरे शरीर का दो प्रतिशत भाग है वह मस्तिष्क है। और ये जो पूरे शरीर को जो कंट्रोल करता है ये दो प्रतिशत भाग ही पूरे शरीर को कंट्रोल करता है। तो स्टूडेंट, ये थे आज के हमारे टॉप 101 क्वेश्चन जो कि मानव तंत्रिका तंत्र से संबंधित है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। आप हमारे चैनल पर नए हैं तो फटाफट से चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। इस चैनल पर आपको जनरल साइंस और gk की टॉप क्वेश्चन सीरीज देखने को मिलेगी। साथ ही साथ ये टॉप क्वेश्चन सीरीज आपके एग्जाम लेवल को ध्यान में रखकर बनाई गई, जिससे आपके एग्जाम में इनसे क्वेश्चन आने की संभावना ज़्यादा रहने वाली है। तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करिए और इन वीडियोज़ को अपने फ्रेंड्स को ज़रूर शेयर करिए ताकि वो भी आपके साथ साथ अपनी तैयारी का काफ़ी शानदार तरीके से आकलन कर सकते हैं, कर सके। तो स्टूडेंट, वीडियो देखने के लिए थैंक यू। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपनी तैयारी करते रहिए और आप अपनी तैयारी का आकलन Quickstudy चैनल पर अपलोड की गई टॉप क्वेश्चन सीरीज के माध्यम से कर सकते हैं।